Hello friends, welcome to your loving channel Torque and Tour. Subscribe us for all your love for cars and travel. दोस्तों, फोर्ड इंडिया ने इसी साल नए एमिशन नॉर्म्स के मुताबिक अपनी पूरी लाइनअप को अपडेट किया है। इसके बावजूद फोर्ड ने अपनी कार्स की कीमत में कोई ख़ास बदलाव नहीं किया। अब मई में कंपनी ने अपने सबसे पॉपुलर मॉडल्स में से एक Ford ecosport को रिकॉल किया है। कंपनी ने बाईस जनवरी से आठ फरवरी के बीच मैन्युफैक्चर की गई यूनिट्स को रिकॉल किया है। इसमें इसने पेट्रोल, डीजल दोनों मॉडल्स हैं। कंपनी रिकॉल अपनी सर्विसेज को और बेहतर करते हुए या कोई टेक्निकल खामी किसी मॉडल में रेगुलर आ रही हो तो कंपनी उस ड्यूरेशन में बनी सभी गाड़ियों को रिकॉल कर लेती है, चाहे ये खामी आपकी गाड़ी में हो या ना हो, क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में ये समस्या उस गाड़ी में आए। तो कंपनी अपनी इमेज और प्रोडक्ट को बेहतर बनाते हुए ऐसा करती है। अब अगर बात करें कि फोर्ड ने अपनी इन इको स्पोर्ट्स को क्यों रिकॉल किया है, तो दोस्तों आपको बता दें कि इसके Ford ecosport के राइट हैंड साइड के चाइल्ड लॉक फंक्शन में खामी आई थी। इसमें चाइल्ड लॉक एक्टिव होने के बावजूद इस खामी के चलते डोर अंदर से ओपन हो रहा था। हालांकि ये कोई बहुत बड़ी खामी नहीं थी, पर फोर्ड जैसी कंपनी जो अपनी बेहतरीन सर्विसेज के लिए जानी जाती है, तो उन्होंने अपनी सभी उन्होंने अपने सभी कस्टमर्स को मेल किया और नज़दीकी सर्विस स्टेशंस पर गाड़ी ले जाने के निर्देश दिए। दोस्तों, अगर आप में से भी किसी ने इसी ड्यूरेशन में मैन्युफैक्चर ecosport खरीदी है तो आपको भी मेल आई होगी, और अगर नहीं तो आने वाली होगी। आप भी फोर्ड सर्विस पर जाकर अपनी गाड़ी की इस खामी को ठीक करवाएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हम और आप कनेक्टेड रहें आने वाली वीडियोज़ के लिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।